नमस्कार मित्रों, caravan bharat के एक और एपिसोड में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। और थंबनेल से तो आपको पता चल ही गया होगा कि आज का व्लॉग किस बारे में होने वाला है। जी हाँ, मुझे आपसे ये साझा करते हुए हर्ष हो रहा है, खुशी हो रही है कि we will be shifting on to a overlander truck. मतलब ये जो अभी आप हमारी ऑन गोइंग ट्रिप देख रहे हैं जिसमें हम पिछले पाँच महीने से ट्रैवल कर रहे हैं, सो इसके बाद हम मतलब इसके ख़त्म होते ही will be moving on to a bigger motorhome. So हमारी जो एग्जिस्टिंग CAMPER VAN है जिसको अब तक आप हमारे व्लॉग्स में देखते आए हैं, will be putting this vehicle for sale. तो अच्छी बात भी है, मतलब धीरे धीरे क्योंकि ओवरलैंडिंग कम्युनिटी देश में बढ़ रही है, सो ज़्यादा कैंपर वैन्स होंगी, ज़्यादा लोग ट्रैवल करेंगे तो और ज़्यादा आनंद आने वाला है। तो चलिए फिर फटाफट हम आपके साथ ये साझा करते हैं, शेयर करते हैं कि over a period of time क्या-क्या चीज़ें हमने इसमें डेवलप करी, उन्हीं चीज़ों के साथ, मतलब उन कुछ चीज़ों के साथ ये CAMPER VAN आपको किस प्राइस में मिलने वाली है। तो फटाफट बताते हैं हम आपको इसके फीचर्स। तो सबसे पहले बात करते हैं इस CAMPER VAN की टेक्निकल स्पेसिफिकेशन। ये बनी हुई है टेम्पो ट्रैवलर सैंतीस सौ व्हील बेस पे और इसके इंजन की टोटल कैपेसिटी है ऑलमोस्ट छब्बीस सौ सीसी। फोर सिलेंडर ये इंजन है, बी एस थ्री इंजन है और 2008 की ये ओरिजिनली व्हीकल है। ये एक CAMPER VAN में रजिस्टर्ड है, मतलब भारत में to get a camper van registered in private as private vehicle, ये एक बहुत ही <laughs> मतलब क्या बोलूँ मैं आपको, शिद्दत का काम, मतलब शिद्दत मतलब बहुत ही प्रयास परिश्रम करके ऐसा हो पाता है। सो, ये एक रजिस्टर्ड CAMPER VAN है, इसकी सिटिंग कैपेसिटी है एट सीटर और ये एक एल एम वी मोड में रजिस्टर है, यानी कि लाइट मोटर व्हीकल में, और इस कारण इसका जो टोल कटता है वो भी कार का कटता है और आपको इसको चलाने के लिए एक एल एम वी लाइसेंस ही चाहिए होता है, जिस प्रकार से पिछले बहुत लंबे समय से मैं इसको चलाता हुआ आ रहा हूँ। तो इस प्रकार ये है इस गाड़ी की मोटी-मोटी मतलब, जो प्राथमिकताएं आप समझें कि भाई बेसिक एलिमेंट्स क्या हैं। अब आ जाता है इसके बाद मेजर चीज़ें कि इसमें किस-किस प्रकार के मॉडिफिकेशन करवाए गए जिससे कि ये एक CAMPER VAN की कैटेगरी में आ जाए और हम इसमें रुक पाएँ, हम सो पाएँ, हम ट्रैवल कर पाएँ। वो सब सुविधाएँ कौन-कौन सी किस-किस प्रकार से हमने इसमें मैनेज और मॉडिफाई की हैं। तो सबसे पहले आ, हम आप मतलब हम और आप डिस्कस करते हैं इसके एक्सटर्नल मॉडिफिकेशन के बारे में। सो, अभी आपको ये पूरी वैन दिखाई दे रही होगी। देखिए जब टेम्पो ट्रैवलर आता है अपने ओरिजिनल फॉर्मेट में तो ऑलमोस्ट इसी प्रकार का होता है। कुछ मॉडिफिकेशंस जैसा आपको दिख रहे हैं, ये एक मिड सेगमेंट डोर आपको दिखाई दे रहा होगा, मतलब इसमें तीन विंडो आती हैं लगी हुई और इसकी जो एंट्री होती है, मतलब पैसेंजर और ड्राइवर को ड्राइवर की जो एंट्री होती है वो इसी गेट से होती है। पर इसमें जो पीछे बैठने वाले लोग होंगे उनकी एंट्री इस गेट से होगी। मतलब ये एक एडिशनल गेट इसमें लगवाया गया है और साथ में ये एक छोटी विंडो इसके साथ लगी हुई है। अंदर मतलब ये गेट क्यों लगवाया है, ये जब अंदर चलेंगे तो आप बेहतर ढंग से समझ पाएंगे। फिलहाल चलते हैं इस गाड़ी के पीछे और पीछे जो इसमें किचन हमने डेवलप किया है उसके बारे में आपको बताते हैं। सो फ्रेंड्स, अभी हम इस कैंपर वैन के पीछे आ चुके हैं और आपने देखा होगा एक सामान्य ट्रैवलर में ये जो गेट्स अभी आप ऊपर और नीचे देख रहे हैं ये लेफ्ट और राइट खुलते हैं। सो इसके गेट्स को मॉडिफाई करा के इसको ऊपर और नीचे खोला गया है। नीचे ये बन जाता है हमारे किचन का स्लैब, जिसमें हमने ये एक एडिशनल यूनिट लगाया है जिससे आपको सामान आपका इसमें स्टोर हो सकता है। मतलब हम भी अपना सामान इसमें स्टोर करते थे, कटलरीज इत्यादि इत्यादि, और जो रसोई की ज़रूरी चीज़ें हैं वो इसमें आ सकती हैं। साथ ही यहाँ पर इसमें लगाया है एक बर्नर, जो कि एक बड़ा बर्नर है। तो जहाँ पर भी हम होते हैं वहाँ पर जब हम भोजन बनाते हैं तो इस बर्नर का इस्तेमाल करते हैं। शेष यहाँ पर बहुत सारा सामान आ जाता है। ऊपर भी ये एक शेल्फ है जहाँ पर मतलब बहुत सारा किचन का सामान आ सकता है। सो ऑल टुगेदर पीछे का मतलब इस प्रकार से किचन इसमें मैनेज कर पाते हैं। उसके अतिरिक्त आपको दिख रहा होगा इसमें कुछ वाटर फिटिंग्स लगी हुई हैं। सो ये वाटर फिटिंग्स अंदर जो वॉशरूम है उसमें भी जा रही हैं और बाहर जब आपको एक्सटर्नल वाटर आउटपुट चाहिए होता है तो उसके लिए भी हम इसको यूज़ कर पाते हैं। जब इसके ओवरहेड टैंक को भरना होता है, जो कि मैं आने वाला मतलब इस वीडियो में आगे बताऊंगा कि कितनी कैपेसिटी है, उसको भरने के लिए भी यहाँ पर ये इनलेट दिया हुआ है। सो इस प्रकार से क्योंकि हम लोग तो पर्याप्त ट्रैवल करते हैं, तो ट्रैवल करने के दौरान जो जो ज़रूरतें हमें महसूस होती चली गई उन सब चीज़ों को हम इसमें over a period of time manage करते चले गए। जब इसके अंदर जाएंगे तो हमें पता चलेगा कि इसके अंदर एक स्प्लिट एसी लगा हुआ है। उसके एक्सटर्नल यूनिट को बहुत सारी योजना <laughs> करके ये स्थान तय हुआ था जब हम इस गाड़ी को बनवा रहे थे। यहाँ लगाने का फ़ायदा ये हुआ था कि जब ये गाड़ी मूव करती है तो इसमें इस प्रकार का कोई प्रावधान है ऐसा पता नहीं लगता। मतलब बहुत सारे थॉट आए थे कि भाई इसको गाड़ी के बाहर भी लगाया जा सकता है, छत पे भी लगाया जा सकता है, पर हम चाहते थे कि सभी मानकों पे ये गाड़ी खड़ी हो, भाई छत की हाइट भी ना बढ़े, क्योंकि इसको लगाते तो छत की हाइट बढ़ जाती। इसलिए फिर बहुत ही एफिशिएंट मतलब बहुत ही सोच समझ के योजना कर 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 हमने इसको यहाँ पर लगाया। और इसके नीचे इसका एक फ्लैप लगा हुआ है, मतलब ओपन ओपनेबल विंडो लगी हुई है। जब इस एसी को हम चलाते हैं एक्सटर्नल पावर से तब उस फ्लैप को खोल देते हैं, तो इन दोनों शटर को भी खोलने की आवश्यकता नहीं पड़ती जब हम स्प्लिट एसी अंदर यूज़ करते हैं। अब आती हैं दो महत्वपूर्ण चीज़ें कैंपिंग के लिए। मैं हमेशा कहता हूं कि पानी और बिजली का नियोजन बहुत महत्वपूर्ण है। पानी के लिए हमने इसमें एक 200 लीटर का ऊपर ओवरहेड लॉफ्ट टैंक लगवाया हुआ है, जिससे कि इस पानी के वॉशरूम में और पीछे किचन या फिर अन्य किसी भी चीज़ के लिए हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
पीने के पानी के लिए हम इसमें 15-15 लीटर के जार इस्तेमाल कर सक, करते हैं। तो आप भी जब ट्रैवल करें तो वो 15 लीटर के जार अपने साथ अंदर रख सकते हैं। पानी चढ़ाया कैसे जाएगा उसके लिए इसके नीचे एक आधा एचपी की मोटर लगी है, जो कि इसी में लगे इलेक्ट्रिसिटी के जो भिन्न भिन्न प्रावधान हैं जिनको हम डिस्कस करने वाले हैं उसी से वो चलती है, मतलब गाड़ी से ऑपरेटिव है वो। तो इस प्रकार से आप विभिन्न सोर्सेज से पानी ओवरहेड में भर सकते हैं और फिर आप उसको अपनी उपयोगिता के अनुसार इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा विषय आता है बिजली। सो बिजली में इसमें तीन प्रोविज़न से बिजली आ, का इनपुट आप ले सकते हैं, मतलब लिया जाता है और उसको फिर भिन्न भिन्न जो इसमें डिवाइसेस लगे हैं उसमें उपयोग किया जाता है। सबसे पहला तो इसमें 75 75 एच की दो बैटरीज लगी हैं, तो ऑलमोस्ट 150 एच की इसमें बैटरीज लगी हुई हैं, जिसको इस गाड़ी में लगा हुआ एक हाई पावर्ड ऑल्टरनेटर चार्ज करता है। इसमें जो ओरिजिनली ऑल्टरनेटर लगा हुआ था उसकी उसकी कैपेसिटी हमने बढ़वाई थी, मतलब एक बड़ा ऑल्टरनेटर ऑल्टरनेट करके हमने इसमें फिट करवाया था और वो इन बैटरीज को बहुत ही फास्टर साइड पे चार्ज कर देता है। सो, जब गाड़ी चलेगी तो वो गाड़ी से बैटरीज चार्ज होंगी और उसका जो वोल्टेज है वो इस गाड़ी में हमने दो जगह वोल्ट मीटर लगा रखे हैं। सो वोल्ट मीटर से आप मॉनिटर कर सकते हैं कि अभी आपकी बैटरी का वोल्टेज कितना है। सेकंड जो है वो है इसके ऊपर लगा हुआ सोलर। सोलर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आप कहीं भी आपने होल्ड लिया, आप दो दिन रुके हुए हैं, अब अब आपकी बैटरीज कैसे चार्ज होंगी, आपको इलेक्ट्रिसिटी कैसे मिलेंगी। इतने अच्छे काम कर रहे हैं, मतलब मैं उस ब्रांड का कोई प्रमोशन नहीं कर रहा, पर लूम सोलर से हमने ये पैनल लिए थे, मोनोपर्क मॉड्यूल थे और बहुत ही अच्छे से ये काम कर रहे हैं। मतलब कहीं भी बिजली की कतई दिक्कत नहीं आती। हम पूरी रात भर पंखा चलाते हैं ऑल्टरनेटिव करंट से, मतलब एसी मोड पे, और जो भी दिन भर की आवश्यकताएं होती हैं, मेरा एडिटिंग सेटअप इसमें लगा हुआ था जो अब नहीं है क्योंकि because we are putting it for sale, तो वो हमने अभी निकाला है। सो वो पूरे दिन चलता था और कहीं भी हमें बिजली की कमी महसूस नहीं होती थी। So second is the solar, जो कि 190 190 वॉट के दो मोनोपर्क सोलर मॉड्यूल है लूम सोलर के, और उसके साथ तीसरा है एक्सटर्नल पावर। इसके पीछे एक सॉकेट है जहां से जो वायर जो इस गाड़ी के साथ आएगा उस वायर से आप एक्सटर्नल इनपुट ले सकते हैं, जिससे कि आपका जो स्प्लिट एसी है जो अंदर लगा हुआ है वो ऑपरेटिव होगा। स्प्लिट एसी को छोड़कर, क्योंकि उसकी पावर वो बहुत ज़्यादा कंजम्पशन है, उसको छोड़कर बाकी सब चीज़ें आपकी सोलर और आपका जो ऑल्टरनेटर है, इनसे जो बिजली बनती है उससे चलती है, बहुत आराम से चलती है। मतलब आप रात को रुकेंगे तीन चार घंटा कहीं पर भी, पाँच घंटा, तो वो दिन के अलावा पूरे पाँच घंटे का आपको बैकअप ये बैटरीज देती हैं। सो एज सच बिजली का नियोजन इस प्रकार से तीन माध्यम से इस गाड़ी में हो पाता है, इस कैंपर वैन में हो पाता है। तो चलिए अब हम एंटर कर चुके हैं इस गाड़ी के इंटीरियर्स में और इंटीरियर्स अभी हम जिस गेट से एंटर करते हैं बस उसके साथ वाले काउच पे बैठे हैं। ये एक रिक्लाइनर काउच है, सो रात के समय इसके नीचे ये जो रिक्लाइनर है इसको हम खोल सकते हैं और अभी जो मैं आपको बेड बताने वाला हूँ उस बेड के साथ जुड़कर ये रिक्लाइनर मतलब एक और बेड में कन्वर्ट हो जाता है। उसके साथ इसकी साइड में ये टेबल्स दी हुई हैं, सो अगर आपको चाय वाय का आनंद लेना है मतलब ट्रैवल के साथ तो this will give you an added comfort. पीछे आपको दो लाइट्स दिखाई दे रही होंगी, these are WiFi operative lights, तो एन नंबर ऑफ कलर्स। खैर आजकल ये बहुत ही कॉमन कॉमनली अवेलेबल लाइट्स है, सो आप अपने वाईफाई के साथ इसको जोड़ लें और एन नंबर ऑफ कलर्स इनमें होते हैं, जिस कलर की आप चाहें उस कलर की इसको कर सकते हैं। पीछे आपको दिख रहा होगा एक टेलीविज़न स्क्रीन, एक एलईडी स्क्रीन, सो इसमें रास्ते में हम सब अपना मनोरंजन कर सकते हैं। मतलब पीछे तो वाकई जब इस पर कोई एंटरटेनमेंट प्रोग्राम <laughs> चल रहा होता है तो रास्ता पता ही नहीं चलता कि कहाँ से कहाँ पहुँच जाते हैं। उधर आपको चमक रहा होगा एक रेड कलर की लाइट, तो जो मैंने अभी अभी जिक्र किया था कि आपको बैटरी का वोल्टेज मॉनिटर होता रहता है, पता चलता रहता है, सो उससे आप मॉनिटर कर सकते हैं कि अभी आपकी बैटरी में कितनी पावर है। सो एक पर्टिकुलर मानक से नीचे आपकी बैटरी डिस्चार्ज नहीं होनी चाहिए, अगर होती है तो फिर दिक्कत आती है। तो इस प्रकार ये छोटी-छोटी चीज़ें हमने आ, मतलब over a period of times में डेवलप करी। इस कर्टन के पीछे है आपकी एक पावर विंडो जो कि यहाँ से ऑपरेट होती है। सो अगर आगे से बातचीत करनी है तो फिर इसको नीचे करके आ, मतलब पावर विंडो को नीचे करके हम जो ड्राइवर केबिन है उसमें बातचीत कर सकते हैं। और रेस्ट ऑफ द टाइम तो ट्रैवल करते वक्त अगर इसको बंद रखेंगे, क्योंकि आ, आ, बाहर के जो शोर होता है, नॉइज़ होता है, इस कंपार्टमेंट को जब आप बंद कर देते हैं ना तो आप बाहर की सब चीज़ों से कट जाते हैं। इतना अच्छा इंसुलेशन इसमें हो रखा है, आ, पूरा फाइबर का इंसुलेशन है और उसके अंदर ग्लास वूल भरी हुई है, तो एकदम न तो इसमें सर्दी में सर्दी लगती है और न गर्मी के समय इतनी जल्दी बाहर की हीट अंदर एंटर करती है। सो इंसुलेशन गाड़ी का एक बहुत बड़ा विषय होता है जो इसमें बहुत ही परफेक्ट, जब मैं ये मैंने ली थी तभी इसमें ये जो इंसुलेशन था वो बहुत परफेक्ट हो रखा था। तो चलिए चलते हैं इस गाड़ी की सेकंड साइड, मतलब बेड की साइड, और दिखाते हैं कि बेड का प्रोविजन इसमें कैसा है और साथ में स्टोरेज और वॉशरूम इसमें किस प्रकार से मैनेज किया गया है। सो, अभी हम काउच के बिल्कुल सामने वाला जो सेगमेंट है उसमें आ चुके हैं। सबसे पहले बात करते हैं एक स्प्लिट एसी की। ये कैरियर का वन टन का फाइव स्टार रेटिंग का एसी मैंने इसमें इन्वर्टर एसी लगवाया था। ये मैंने इसलिए लगवाया था कि भाई कभी भी अगर मैं बैटरी का प्रोविज़न इसमें बढ़ा देता हूँ और बैटरी से मुझे ज़रूरत लगती है इस एसी को चलाने की, तो हम इस एसी को इन्वर्टर पे भी चला सकते हैं। हालांकि वैसा कभी हमने आज तक किया नहीं, एक्सटर्नल पावर से ही हम इसे ऑपरेट करते हैं। ये जो बेड है ये दोनों ही फोल्डेबल बेड्स हैं, मतलब ये दोनों ऊपर हो जाते हैं इस प्रकार से, ये ऊपर हो जाएगा और जब आपको इसको ऐसे यूज़ करना है बेड की तरह तो ये नीचे ही रहेंगे। और इसकी लंबाई है लगभग लगभग पाँच फुट और इसकी चौड़ाई है लगभग लगभग साढ़े पाँच फुट। तो इस प्रकार से इस बेड पे ठीक प्रकार से सोने का नियोजन हमारा हो जाता है। यहाँ जो आपको पीछे स्पेस दिखाई दे रही है, हमें क्योंकि हमारी जर्नी बहुत अलग प्रकार की होती है, बहुत लंबे समय के लिए हम रुकते हैं, तो स्पेस हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि सामान बहुत सारा होता है। सो, यहाँ पर इसमें लगा हुआ था फ्रिज जो कि हमने अभी निकाल दिया है और उसके साथ लगा हुआ था माइक्रोवेव। सो फ्रिज और माइक्रोवेव आपको ऊपर दिख रहा होगा, वो आ रहा है फोटो में। सो, वो आप वापस इसमें फिट करवा सकते हैं, इस गाड़ी के साथ वो आपको मिलेंगे। और जहाँ भी मतलब छोटे मोटे ऑल्ट्रेशंस, देखिए सबकी प्रायोरिटीज़ अलग होती हैं, तो छोटे मोटे ऑल्ट्रेशंस मॉडिफिकेशंस शेष आपको जैसे अपने हिसाब से कराने हैं वो इसमें करा देते हैं, मतलब करा सकते हैं, और वो दोनों चीज़ें आपको इस गाड़ी के साथ उपलब्ध होंगी। कर्टेन्स भी हमने आ, मतलब बहुत ही हर चीज़ पे बहुत समय लगता है, मतलब एकदम टिच उसके साथ हमने इसमें कर्टेन्स लगाए थे। सो ये इस प्रकार से कर्टेन्स खोल के भी ट्रैवल किया जा सकता है। इसके साथ ये जो है वो डीसी लाइट्स लगी हुई हैं, जिनको आप समय समय पे मतलब रीडिंग लाइट्स हैं तो इनको आप ऑपरेट कर सकते हैं। सो ऑल टुगेदर इस स्पेस में ट्रैवल करते वक्त बहुत ही आराम से चार लोग बैठ सकते हैं और दो लोग काउच पे बैठ के ट्रैवल कर सकते हैं। मेरे पीछे आपको जो एक फुल साइज्ड मिरर दिखाई दे रहा है, ये mirror as a dressing table भी यूज़ होता है। और एट द टाइम जब आप मतलब वॉशरूम यूज़ करना चाहेंगे तो वॉशरूम का गेट भी यही है। तो चलिए आपको लेके चलते हैं वॉशरूम के अंदर और बताते हैं किस प्रकार से इसके वॉशरूम को बनाया गया है। और ये है देखिए इसका वॉशरूम, तो ये यहाँ पर एक मिरर है, नीचे आपको वॉश बेसिन दिखाई दे रहा है और उसके नीचे जो पॉट की सीट है वो लगी हुई है। और इसी गाड़ी के नीचे इसका ब्लैक वाटर टैंक है, जिसको आप बहुत ही सहूलियत से जो भी उपयुक्त स्थान दिखता है, कोई सीवरेज लाइन सीवरेज चैनल दिखता है, तो वहां पर आप इसको खाली कर सकते हैं। मित्रों आगे बढ़ते हुए बात करते हैं इसके टायर्स की। मैंने इसके पांचों टायर बहुत ही रिसेंटली अपग्रेड किए हैं। मैं जब लद्दाख निकलने वाला था ठीक उससे पहले मैंने ये पांचों टायर अपग्रेड किए थे और पांच के साथ एक और टायर मतलब बहुत ही अच्छी गाड़ी, ये तो एकदम ब्रांड न्यू टायर है, मतलब आप देख पा रहे होंगे इसकी ग्रिप एकदम ब्रांड न्यू टायर्स है। और इसके साथ एक और ऑलमोस्ट मतलब आधा चला हुआ जो टायर इसमें बचा हुआ था स्टेपनी का वो भी रखा हुआ है। तो all together four plus one plus five और प्लस वन छः टायर इसके साथ आ, मतलब जब भी आप ये गाड़ी लेंगे तो आपको मिलेंगे। तो मित्रों कुछ और छोटी-छोटी प्रमुख बातें जो इसके बाद जो इसके बारे में मैं आपसे साझा करना चाहूँगा। एक तो इसके अंदर जो गाड़ी का एसी लगा हुआ है वो फुल फ्लेजेड एक बस के एसी की तरह लगा हुआ है और उसमें तीन कंडेंसर पीछे के लिए लगे हुए हैं, एक कंडेंसर यूनिट आगे के लिए लगा हुआ है। So all together four condenser unit इसमें लगे हुए हैं। गाड़ी एवरेज क्या देती है? ऑलमोस्ट गाड़ी मतलब एवरेज यार इतना अच्छा है मतलब <laughs> ये मैं इसलिए नहीं बोल रहा कि ये गाड़ी मुझे सेल करनी है या फिर आ, मतलब आपसे साझा करना है, पर कहीं कई बार मुझे आश्चर्य होता है कि यार ये इतना अनबिलीवेबल एवरेज कैसे निकाल देती है। At times I felt like कि मैंने देहरादून से कोई इसका टैंक फुल कराया साढ़े चार हज़ार रुपये का और मैं आ गया हूँ जयपुर से आगे किशनगढ़। तो ये हो सकता है कि हाँ थोड़ा सा ड्राइविंग में मैं बहुत ही मतलब बहुत ही संयमित ड्राइविंग मैं करता हूँ, पर बहुत अच्छा एवरेज है। मतलब मुझे लगता है 10 प्लस तो एनीवेज इसका एवरेज है और ये गाड़ी अब तक 80,000 किलोमीटर चल चुकी है। That is a very genuine 80,000 kilometre. ये जब मैंने भी गाड़ी ली जिनसे मतलब मैंने ये कैंपर वैन परचेज़ करी थी और जब तक मुझे इस चीज़ का अनुभव नहीं था, मुझे लगा यार 2008 की गाड़ी मैं ले रहा हूँ और उस समय ये शायद चली हुई थी कोई पचास हज़ार किलोमीटर, तीस हज़ार मैंने इसको चलाई होगी। तो मैंने पचास हज़ार किलोमीटर यार कैसे हो सकता मतलब 2008 व्हीकल। तो मेरे मन में बहुत सारे संशय थे कि मुझे लगा शायद मीटर पीछे कराया होगा, ऐसा कराया होगा, वैसा कराया होगा। पर अब जब मैं इस गाड़ी को चार साल में इतना सारा ट्रैवल करने के बाद भी तीस हज़ार किलोमीटर नहीं चला, मतलब तीस हज़ार किलोमीटर ऑलमोस्ट ही चला पाया, तब <laughs> अब I am pretty confident कि हाँ कैंपर वैन इतनी ज़्यादा नहीं चलती है जैसे कि हमारी सामान्य गाड़ी चलती है, इसलिए इन गाड़ियों की रनिंग आती रही है। दूसरी चीज़ यार, इतने एडवर्स टेरेन पे हम इस गाड़ी को टेस्ट कर चुके हैं, मतलब हम कहाँ नहीं लेके गए यार। We have been to Zanskar, we have been to Uttarakhand, in the mountains of Uttarakhand, mountains of Himachal, steep Sethan हम गए, आपने देखा था किस प्रकार से मतलब ये गाड़ी वहाँ तक हमें लेके गई। लिंगशिट की चढ़ाई इसने चढ़ी, जिसको बोलते हैं कि आधी से ज़्यादा गाड़ियों का दम निकल जाता है ऊपर पहुँचते पहुँचते। और उसका एक छोटा सा कारण और ये भी है कि हमने इसके इंजन को रीट्यून कराया। मतलब जब हम पहाड़ों पे गए और एक बार मैंने लेह की एजेंसी में इस गाड़ी को दिखाया तो उन्होंने बोला कि सर इसके इंजन को आप ट्यून करा लो तो इस गाड़ी का परफॉर्मेंस और अच्छा, मतलब रीमैपिंग होती है बेसिकली। सो uh, उसको मैंने फिर एक दिन का समय दिया, उसने इस गाड़ी के इंजन को रीमैप मतलब रीट्यून किया पहाड़ों के हिसाब से। और अब तो खैर बहुत ही अमेजिंग हमारा एक्सपीरियंस इसके साथ रहा है। सो ऑल टुगेदर इस प्रकार ड्राइविंग कंफर्ट हमारा बहुत अच्छा है जब आप इसके अंदर ट्रैवल करते हैं। इनफैक्ट पीछे वाले तो जो बैठते हैं उनको पता ही नहीं चलता कि रास्ते कैसे कट जाते हैं। और आगे क्योंकि एक बस सेगमेंट है, हैवी इंजन है, तो आप कार का कंफर्ट तो इसको ड्राइव करते हुए नहीं ही ले सकते, पर एक ट्रक या एक बस के कंपैरिजन में ये कहीं ज़्यादा कंफर्टेबल है। So all together this these are मतलब ये कुछ चीज़ें थी जो मुझे लगा कि अगर कोई भी इस गाड़ी को लेने की सोच रहा है तो उसके साथ मुझे साझा करनी चाहिए। अब आती है बेसिक चीज़ की what we are expecting for this vehicle. We are expecting 8.7 lakhs for this vehicle, आठ लाख सत्तर हज़ार रुपये we are demanding for this vehicle, जो कि मुझे लगता है बहुत जस्टिफाइड है, क्योंकि जब आप इस गाड़ी को मतलब एक कैंपर वैन को प्राइवेट रजिस्टर्ड कराने जाएंगे, अगर आप में से कुछ लोग गए होंगे तो आप जान पाएंगे कि कितना पैसा एक सामान्य व्हीकल को प्राइवेट मतलब as a private camper van registered कराने में लगता है। सो ऑल टुगेदर खैर मतलब वो बहुत सारा विस्तार है इसका। जो फीचर्स मैंने आपको बताया उसके साथ आठ लाख सत्तर हज़ार रुपये में this is available for all of you for sale. मैं नीचे एक नंबर दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, आपको दिख रहा होगा, वो नंबर पे आप लोग मुझसे मैसेज करके, this is a temporary number, specifically हमने इसी मोटिव के लिए इसको कुछ टाइम के लिए एक्टिवेट किया है, और उस पर मैसेज पे आप मुझे ड्रॉप करेंगे तो मैं निश्चित तौर पे आपको कॉल करूँगा, और फिर अगर हमारा समन्वय बैठता है तो फिर इस CAMPER VAN में आप ट्रैवल करेंगे, और मुझे भी बहुत अच्छा लगेगा कि इस CAMPER VAN की और अच्छी यूटिलिटी हो और देश में एक और परिवार इस CAMPER VAN में ट्रैवल करेगा। और आशा है कि आप हमें हमारी ट्रक के साथ, जो हम <laughs> बहुत ही जल्दी मतलब उस पर शिफ्ट करने वाले हैं, मूव होने वाले हैं, उसके साथ आप लोग भी हमारे साथ जुड़ पाएंगे। So all the very best, thank you so much, आपने इस व्लॉग को इतने संयमित तौर पे देखा, और प्लीज़ अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर मुझे बताएं और मुझे खुशी होगी कि ये CAMPER VAN आपके पास जाएगा। तो बहुत ही जल्दी अगले व्लॉग में आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक अपना ख्याल रखिएगा, स्वस्थ रहिएगा, खुश रहिएगा, जल्द मिलेंगे। नमस्कार।